साल 2002 की सबसे हिट फिल्म देवदाज जिसे 16 साल हो गए हैं और आज हम आपको इस फिल्म से जुड़े कुछ दिल्चस्प किस से बताने वाले हैं और ये भी बताएंगे कि भई करीना की वज़ा से ही एश्वार्या राय बच्चन स्टार बन गई थी जी हाँ जैसे कि आप सभी जानते हैं फिल्म देवदास में शारुख खान, इश्वार्या राय और माधुरे दिक्षित थे लेकिन क्या आप जानते कि इस फिल्म में इश्वार्या को मजबूरी में लेना पड़ा था दरसल भंसाली ने पारो के रोल के लिए करीना कपूर को स्क्रीन टेस्ट किया था करीना कपूर संजलीला भंसाली की पहली पसंद थी लेकिन करीना की मा ने ये कहते हुए मना कर दिया कि पारो जैसे रोल के लिए वो भी बहुत छोटी है और उसके बाद संजलीला भंसाली को मजबूरी में इश्वार्या को कास्ट करना पड़ा वही इश्वार्या ने इस फिल्म में काफी भैतरीन परफॉर्मिस दी कही न कहीं इस फिल्म के बाद इश्वार्या को पहचान मिली थी और इसी वज़े से इश्वार्या राय काफी बड़ी स्टार बन गई अगर करीना इस फिल्म को करने से मना नहीं करती तो शायद आज इश्वार्या उतनी बड़ी स्टार नहीं मानी जाती वही इस फिल्म के बाद ऐश्वेर्या को बड़ी-बड़ी फिल्मों के ओफर आने लगे और आज ऐश्वेर्या बॉलिवूड की सबसे खूबसूरत और सबसे पॉपुलर एक्रसेज में से जानी जाती है नेक्स्ट नाई न्यूजरूम से सुकंदालन की रिपोर्ट स्टार्ट यूर कारियर विफ अज